तो आज की क्लास में हम समझने वाले हैं Generation Of Computer, यानी कि कंप्यूटर की पीढ़ियां कौन-कौन सी थी। देखिए क्या होता है, कंप्यूटर का विकास लगातार हुआ है। शुरुआत में जो कंप्यूटर आते थे उनका आकार बहुत बड़ा होता था, उनमें, आ, जो स्पीड होती थी वो बहुत कम होती थी। तो इस हिसाब से कंप्यूटर को अलग-अलग पीढ़ियों में बांट दिया गया है कि भाई फर्स्ट जनरेशन क्या था जब टेक्नोलॉजी कुछ अलग थी, सेकेंड जनरेशन क्या था जब टेक्नोलॉजी कुछ अलग थी, थर्ड जनरेशन में बदली, फोर्थ में बदली। इस प्रकार से कंप्यूटर का आकार कम होता गया, स्पीड और उसकी जो क्षमता है वो बढ़ती गई, नए नए कंप्यूटर आते गए। इस हिसाब से कंप्यूटर को अलग-अलग पीढ़ियों में बांटा गया। कुल मिलाकर पांच पीढ़ियां हैं जो अभी एक स्ट्रक्चर पूरी एक चार्ट के रूप में आपको दिखाई दे रही है। आप चाहें तो एग्जाम में ये चार्ट भी बना सकते हैं, डायग्राम बनाने की आवश्यकता नहीं है, बट जो जनरेशन है, हार्डवेयर कंपोनेंट है, कैरेक्टरिस्टिक्स है, कंप्यूटर्स के नाम है, ये आप एज अ डायग्राम जैसे कि अभी दिखाई दे रहा है वैसा भी आप, अ, एग्जाम के टाइम पे बना सकते हैं। साथ ही साथ इनको हेडिंग हेडिंग कर करके इनके बारे में डिटेल आप इसी चीज को डिटेल में भी लिख सकते हैं। इससे क्या होगा, आपका, अ, जो आंसर है उसकी लेंथ भी बढ़ जाएगी और एक शुरुआत में ये डायग्राम बनाने से एक अच्छा इंप्रेशन पड़ता है। तो जितना हो सके ब्लॉक डायग्राम या इस प्रकार से स्ट्रक्चर जो है, फ्लो चार्ट है, ये आपको, अ, एग्जाम में बनाने हैं। तो यहां पर अगर बात करते हैं, चलो पांचों जनरेशन की बात करते हैं। सबसे पहले फर्स्ट जनरेशन जो थी वो 1942 से 59 के बीच में जो कंप्यूटर आए थे, 1942 से 59 के बीच में जो कंप्यूटर आए थे वो फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर कहलाते हैं, जिसमें हार्डवेयर कंपोनेंट की बात करें क्या इस्तेमाल होता था, तो उसमें वैक्यूम ट्यूब्स का इस्तेमाल होता था। ये अभी तक के आप बोल सकते हो सबसे बड़े साइज के कंप्यूटर जो शुरुआत में बने थे, वैक्यूम ट्यूब्स का इस्तेमाल होता था। इसकी विशेषता ये थी कि इसमें मुख्य रूप से केवल और केवल मशीन लैंग्वेज का प्रयोग होता था। अब ये लैंग्वेजेस क्या होती है अलग से हम आपको, अ, जो वीडियोस के माध्यम से अभी ट्रेनिंग चल ही रही है, हम आपको नए-नए वीडियोस में ये सारी जानकारी एक एक करके देते रहेंगे। तो एक चीज़ ये भी है कि आप अगर सब, सब चीज़ों को सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करें, मशीन लैंग्वेज होती थी, ह्यूज साइज जैसे बताया गया है, हाईली एक्सपेंसिव, साइज बड़ा है तो महंगा भी होगा, और हाई कंज्यूम, कंजप्शन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। अब चूंकि साइज बहुत बड़ा है, आकार इसका बहुत बड़ा है और इसको चलाने के लिए वैक्यूम्स की आवश्यकता पड़ रही है, तो इसका, अ, जो कॉस्ट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है, मतलब जो इसमें बिजली का खर्च लग रहा है वो भी बहुत हाई लग रहा है। कंप्यूटर्स की बात करते हैं, क्या-क्या कंप्यूटर्स इस, अ, सीरीज में आए थे वैक्यूम ट्यूब्स के साथ, जिसके नाम थे एनिएक, यूनिवैक, एडवैक, एडसेक और I B M seven zero I. अब अगर इसकी बात करते हैं, एनिएक एक नाम आपको दिखाई दे रहा है, ये सबसे पहला कंप्यूटर आप इसको बोल सकते हैं, ठीक है। सेकेंड जनरेशन की बात करते हैं जो आया था 1959 से 65 के बीच में।
अब यहाँ पर वैक्यूम ट्यूब्स की जगह पर ट्रांजिस्टर्स और मैग्नेटिक टेप्स का इस्तेमाल होने लगा था। कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करते हैं तो batch processing, multi programming operating system आ गए थे, एक्सपेंसिव हो गए थे थोड़ा सा। और लैंग्वेज की बात करते हैं तो यहाँ पर फोर्ट्रेन और कोबोल जैसी लैंग्वेज का प्रयोग होने लगा था, ठीक है। फोर्ट्रेन मतलब फॉर्मूला ट्रांसलेशन और कोबोल मतलब common common business oriented language जो थी, इनका प्रयोग सेकंड जनरेशन में किया जाने लगा था। कुछ कंप्यूटर के नाम थे IBM 7000, CDC 604, Altus, NCR और हनीवेल, ये सेकंड जनरेशन की कंप्यूटर। थर्ड जनरेशन की बात करें 65 टू 75, ये जो टाइम पीरियड था इसमें थर्ड जनरेशन कंप्यूटर कहलाते हैं। इसमें आईसी का इस्तेमाल होने लगा था, इंटीग्रेटेड सर्किट का। इसकी विशेषताओं की अगर बात करें तो remote processing, time sharing, multi programming operating system था, फास्ट, कंपैक्ट और चीपर था। मतलब ये जो फर्स्ट जनरेशन सेकंड जनरेशन की बात करते हैं, इसकी अपेक्षा, अच्छा इसकी जो विशेषताएं हैं वो एक दूसरे से कंपेयर करके ही बन रही हैं। इन दोनों की अपेक्षा जो आईसी वाले सिस्टम आए थे थर्ड जनरेशन के, ये ज्यादा तेज थे, कॉम्पैक्ट थे और प्राइस में चीपर थे। चीपर मतलब बहुत सस्ते नहीं थे लेकिन उनसे कम थे। और लैंग्वेज की बात करें तो पास्कल और बेसिक, एल्गोल, ये सारी लैंग्वेज का प्रयोग इसमें किया जाने लगा था। और कंप्यूटर की बात करें तो IBM three sixty, three seventy, PDP eight और CDC sixty six hundred यहाँ पर कंप्यूटर के नाम थे। फोर्थ जनरेशन की बात करते हैं, फोर्थ जनरेशन जो था वो 75 टू 88 था और इसमें VLSI micro processor circuit का इस्तेमाल होने लगा था। VLSI का मतलब होता है very large scale of integrated circuit. अभी ऊपर एक आईसी लग रही थी, अब यहां पर very large scale of integrated circuit का प्रयोग होने लगा था। कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करते हैं तो time sharing, real time network इस्तेमाल होने लगा था, डिस्ट्रीब्यूटेड सिस्टम थे, GUI ऑपरेटिंग सिस्टम आ गए थे, ग्राफिकल यूजर इंटरफेस वाले ऑपरेटिंग सिस्टम आ गए थे। पहले डॉस वगैरह की विंडो चलती थी, उसके बारे में अपन बाद में डिस्कस करेंगे। फास्टर हो गए थे, कॉम्पैक्ट हो गए थे, अफोर्डेबल हो गए थे। अभी ऊपर लिख रहा था चीपर, अब लिख रहा है अफोर्डेबल हो गए थे, मतलब और सस्ते होने लगे थे। लैंग्वेज की बात करें C, C plus plus, D base ऐसी लैंग्वेजेस इसमें इस्तेमाल होने लगी थी फोर्थ जनरेशन में। नाम थे DEC ten, star one thousand, Cray one और two, Apple two, V A X nine thousand. Fifth generation की बात करें 88 से लेकर प्रेजेंट तक जितने भी सिस्टम बने हैं वो अभी फिफ्थ जनरेशन में ही चल रहे हैं। और यहां पर जो इस्तेमाल होती है टेक्नोलॉजी वो है U L S I micro processor circuit. साथ ही साथ ए आई का इस्तेमाल अब यहां पर होने लगा है। ULSI का मतलब हो गया ultra large scale of integrated circuit और AI का मतलब होता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। आज के समय में आप सबसे ज्यादा इसी वर्ड का इस्तेमाल सुन रहे होंगे। इसके अलावा यहाँ पर इसकी विशेषताएं बात करते हैं क्या क्या है, parallel processing, artificial intelligence technology, देखिए यहाँ पर लिखा भी है, सी और सी प्लस प्लस, जावा और डॉट नेट, ये ऐसी बहुत सारी और भी लैंग्वेजेस हैं जो अब मार्केट में अवेलेबल है। सिस्टम की अगर बात करें, आई बी एम है, पेंटियम है, परम कंप्यूटर है, और ये जो कंप्यूटर है ये लेटेस्ट अभी चल रहे हैं फिफ्थ जनरेशन, मतलब आफ्टर 1988 जो भी सीरीज आ रही है वो अभी फिफ्थ जनरेशन की कैटेगरी में इसको काउंट किया जा रहा है। तो कुल मिला के पांच जनरेशन में कंप्यूटर की पीढ़ियों को बांटा गया है। ये स्ट्रक्चर आपको याद रखना है, स्ट्रक्चर को आप नोट डाउन कर लें जैसा मैंने बताया उस हिसाब से भी, और एग्जाम समय पर पहले ये स्ट्रक्चर बनाए, उसके बाद इसको थ्योरी में भी आप डिटेल में लिख सकते हैं। मिलते हैं अगली क्लास में।